तो दोस्तों मैं आचुका हूँ और एक नया अपडेट के साथ यह है TVS का स्पोर्स 2019 एडिशन इसका ग्रैफिक्स नया दिया गया है तो आप सभी को फिर से स्वगत है मेरा चैनल इंडियान बाइक के इस एपिशोड में तो इस बाइक में हलाकि अभी तक जो ब्रेकिंग सिस्टम है वो ही पुराना वाला है दुरों तरह ड्राम है और इस में स्नीक ब्रेकिंग सिस्टम नहीं दिया गया है तो मुझे उम्मिद है कि साइथ कुछ दिनों बाद इसमें भी ब्रेक दिया जाएगा इसके पहले वाले वीडियो में मैंने काह था कि टैर के बारे में मुझे मालूम नहीं है लेकिन मैं कॉन्फर्म हूँ इस बार दोनों तरफ ट्यूब टैर ही है इसमें आपको ट्यूब लेस नहीं मिलता है बड़िया बाइक है माइलेस सेवेंटी आपको दे ही देगा 100% गैरेंटी इसका जो खास बात है इसका हेड लाइट बहुत ही बड़ा है और इसका लाइट रात में बहुत ही चमकदार है तो ये एक बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है आपके लिए मैं उपर आई बटन में लिंक दे दूँगा जहां से आपको इसी बाइक का और एक वीडियो मिल जाएगा वहां से आपको सारी डिटेल्स मिल जाएगे तो मैं इस बाइक में कुछ बाते ऐसी बोलना चाहता हूँ आप थोड़ा गौर कीजिए मैंने कुछ क्लोस सौट लिये है इसके आपको फोर के में वीडियो मिल रहा है आप अगर चाहो तो इसे टीवी या फिर आल्टरा एजटी टीवी या फिर लैपटॉप या फिर कॉंप्यूटर में देखो आपको फोर के आप्शन मिल जाएगा इस बाइक को नए तरे किसे लाया गया है इसमें टीवी एस लोगो दिया गया है इसका ग्रैफिक्स नया है इसमें मुझे जो लगता है कीक है इस बाइक में और self start भी है तो बहतरीन बाइक है इसका seat dual tone कर दिया गया है seat भी बहुत ही soft है और बाइक देखने में बहुत खुबसरत है आपको बस एक बात में कहना चाहूंगा TBS का कोई भी बाइक हो आप time to time उसका service करवाए इससे आपको सब कुछ बहतरीन मिलेगा और mileage भी मैं आपको फिर सके है दूँ ये बाइक आपको 70 दे ही देगा उससे उपर जा सकता है नीचे नहीं तो हलाकि बाइक बहुत ही simple है लेकिन बहुत ही खुबसरोत है देखने में लेकिन अगर company इसको tube लिस्ट कर देता तो मेरे हिसाब से जो खरीदने वाले है जो customer है उनके लिए बहुत ही लाबदाएक होता हलाकि ये दिन आ चुका है कि अब tube tire नहीं चलते है road के लिए जो पहाडों में जो bike चलते है उनके लिए tube tire ठीक है और spoke wheel भी लेकिन जब ally wheel के साथ bike आ रहा है तो मेरे हिसाब से उसमें tube tire डालना चाहिए क्योंकि ये bikes खरीदते हैं वो ही जो business man होते है जो बहुत ज़ादा route पे bike चलता है जिनको bike हड्रोस की ज़रूरत परता है उनको mileage भी जाए साथी साथ tire भी ऐसा चाहिए जो leak होने पर भी पाचास से साथ किलो मेटर तक चल जाए तो मेरे हिसाब से अब हर company को चाहिए आपने जो anti-segment bikes है जो अच्छे mileage देते हैं उनको tube लेस कर दे आप इस बार में आपना अपना राय ज़रूर ज़रूर comment box में लिखे तो bike को देख ले आप overall bike देखने में बहुत ही खुबसूरत है और यह जो showroom है यह West Bengal में भरोंपूर city नाम है मेरा और district मूर्शिदाबाद है तो मूर्शिदाबाद में सारे bikes available होता है यह metal का है और यह metal का ही है साइद समझ नहीं पाया ठोकने के बाद भी कि metal है यह फाइवर है आवाज को इस तरह आया फाइवर भी हो सकता है अगर फाइवर हो तो ज्यादा बहतर है दोनों तरफ drum bag दिया गया है देखिए इसमें कोई sneak breaking option नहीं है हाला कि मुझे उम्मीद है आने वाले को उस दिरों में या फिर April 19 से पहले इसमें breaking आ जाएगा बाइक बहुत ही बहतरिन है आपको mileage अच्छा देगा मेरा guarantee है आपसे अगर आप यह भी इसको चाते हो अगर आप mileage चाते हो तो आपको एक बात ध्यान रखना परेगा कि इस bike में tubeless tire नहीं है हाला कि सब कुछ बढ़िया है एकदम से तो आप अगर tire के उपर जदा ध्यान मत दोगे तो bike आपके लिए एकदम बढ़िया है mileage आपको 70 देही देगा guarantee तो दोस्तो अगर यह भीडियो आपको कनवारी तक आ जाए मिडिल या फिर आखिर तक आने के बाद ही में वीडियो डालूंगा तब तक के लिए आप सभी से में goodbye कहूंगा और कहूंगा कि आप सभी मेरे साथ जुरे रहिए धिरे धिरे जुरते रहिए और चैनल को बढ़ा बनाता जाए मैं अपनी और से साड़ कोशिश पुरे करता रहूंगा तो दोस्तो इसी बात से मैं आप सभी से अभी तक के लिए विदा लेता हूं इंतिजार केजिए मेरे नए आपडेट के लिए ठैंक्यू दोस्तो कर दोस्तो